नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel ITI technical Guruji में।
आज बात करते हैं हम चुंबकत्व एवं विद्युत चुंबक के बारे में, यानी मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में। तो चुंबक क्या है? एशिया में क्या मैग्नीशिया नामक स्थान पर पत्थर में के ऐसे टुकड़े पाए गए जिनमें लोहे को आकर्षित करने का गुण मिला था। तो इसे हम क्या कह देते हैं? इस पिंड को मैग्नेटाइट यानी कहा गया और पश्चात कुछ समय के बाद इसे MAGNET या चुंबक कहा जाने लगा। तो कुछ समय पश्चात मैग्नेटाइट को MAGNET या चुंबक कहा जाने लगा। यह लगभग इसी समय मैग्नेटाइट नामक पत्थर को जो यह गुण पाया गया कि उसे धागे से बांधकर अगर हम स्वतंत्रता पूर्वक लटकाएंगे तो सदैव वह क्या होगा, उत्तरी और दक्षिणी दिशा में ही ठहरेगा। इस पत्थर का उपयोग नाविकों द्वारा किया जाने लगा। उन्होंने इसे लोड स्टोन अर्थात दिशा बताने वाला पत्थर कहा। तो भारत में यह पत्थर तमिलनाडु तथा उड़ीसा के कुछ राज्यों में पाया जाता है। जो उड़ीसा है राज्य है हमारा, उड़ीसा के कुछ भागों में और तमिलनाडु राज्यों में पाया जाता है, जो तमिलनाडु का राज्य है उसके कुछ भागों में। तो इस प्रकार एक ऐसा पिंड जिसमें लोहे के टुकड़े यानी छोटे-छोटे टुकड़ों को आकर्षित करने एवं स्वतंत्रतापूर्वक लटकाए जाने पर उत्तर और दक्षिण दिशा में ठहर जाने का गुण विद्यमान हो, MAGNET कहलाता है। और किसी चुंबक के ये गुण उसका चुंबकत्व कहलाता है। अब चुंबक के किस्में, यानी चुंबक हमारे क्या है, प्राकृतिक चुंबक और कृत्रिम चुंबक। तो प्राकृतिक चुंबक क्या है? तो पृथ्वी के धरातल पर खोजे गए मैग्नेटाइट अथवा लोडस्टोन नामक पत्थर क्या है, प्राकृतिक चुंबक है। इस प्रकार का चुंबक बेडौल होता है और उसके चुंबकीय गुण में भी क्या होती है, अल्प मात्रा होती है। फिर है कृत्रिम चुंबक। और कृत्रिम चुंबक क्या है, किसी कृत्रिम विधि द्वारा चुंबकीय पदार्थों से बनाया गया चुंबक कृत्रिम चुंबक कहलाता है। जैसे स्थायी चुंबक, परमानेंट MAGNET, ये क्या है, कार्बन स्टील यानी फौलाद, कोबाल्ट स्टील, एल्निको, एल्कोनेक्स आदि क्या है हमारे पदार्थों से मिलके बनाया गया है। और ये स्थायी चुंबक क्या होते हैं, यू आकृति के आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, हॉर्स शू टाइप के होते हैं, सुई आकार के यानी निडल, जो मैग्नेटिक निडल दिख रही है, disc magnet, bar magnet, ring magnet, horse shoe magnet, U shape magnet, cylindrical type magnet, तो आपको ये दिख रहे हैं। अब जो हमारे कृत्रिम चुंबक हैं इसमें क्या है, स्थायी चुंबक तो ये हो गया जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। फिर अस्थायी चुंबक हमारा कौन सा चुंबक हो जाता है, विद्युत चुंबक एक अस्थायी चुंबक होता है, क्योंकि यानी टेम्परेरी MAGNET कौन सा होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो इसमें क्या होता है, चुंबक का अस्तित्व तभी तक विद्यमान रहता है जब तक इसकी कॉइल में क्या होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है। और इनेमल्ड तार से यानी सुपर इनेमल्ड कॉपर की वायर है या सुपर इनेमल्ड एल्यूमिनियम की वायर के द्वारा हम क्या करते हैं, नर्म लोहे या सिलिकॉन स्टील की छड़ में इसको स्थापित करके इनेमल्ड तार के द्वारा बनाते हैं और इसका उपयोग विद्युत घंटी, वैद्युत यंत्रों, चुंबकीय चक यानी चुंबकीय क्रेन, मोटर्स, जनरेटर आदि में किया जाता है। आपको सामने मैग्नेटिक फ़ील्ड दिख रहा है, यानी चुंबकीय जो क्षेत्र हैं, नॉर्थ और साउथ पोल दिख रहे हैं। हमेशा ध्यान रहे कि चुंबकीय बल रेखाएँ या चुंबकीय स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगी? पोलों पे। और नॉर्थ और साउथ पोल आपने मोटर और जनरेटर में देखे होंगे, तो ये हमेशा क्या रहते हैं, आपको पोल दिखते हैं। और फिर है तो चुंबकीय कुछ मैग्नेटिक टर्म के बारे में बात कर लेते हैं। तो ध्रुव सबसे पहले पोल, चुंबक में जिस बिंदु पर चुंबकीय बल रेखाओं की तीव्रता सबसे अधिक है वह बिंदु चुंबकीय ध्रुव कहलाता है, आपको दिख रहा है सामने। फिर है चुंबकीय अक्ष यानी मैग्नेटिक अक्ष। तो किसी चुंबक के उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएँ चुंबकीय अक्ष कहलाती हैं। मैग्नेटिक न्यूट्रल अक्ष यानी चुंबकीय उदासीन अक्ष, चुंबक के केंद्र बिंदु से होकर जाने वाली तथा चुंबकीय अक्ष के लंबवत काल्पनिक अक्ष उदासीन चुंबकीय अक्ष कहलाता है। और चुंबकीय बल रेखाएँ यानी यह एक बंद काल्पनिक वक्र है जो चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर तथा चुंबक के अंदर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर पूर्ण होता है, ऐसा माना गया है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं चुंबकीय बल रेखा एक ऐसा निष्कोण वक्र है जिससे किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर कार्यरत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करती है, यानी दर्शाती है। आपको दिख रही सामने देखो, चुंबकीय रेखाएँ दिख रही है आपको, सबसे ज्यादा पोलों पे स्ट्रेंथ है इनकी। अब चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड दिखाया गया था इससे पहले। तो चुंबक, किसी चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें उसके प्रभाव का अनुभव किया जाए और चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। यह क्षेत्र चुंबकीय बल रेखाओं से निर्मित होता है और किसी चुंबकीय क्षेत्र में एक चुंबकीय सुई रख दी जाए तो वह सदैव एक निश्चित दिशा में ठहर जाती है। अब बात करते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स की। तो चुंबकीय क्षेत्र में किसी चुंबकीय बल रेखा के लंबवत तल से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की कुल संख्या चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। इसका प्रतीक फाई और इसका एसआई मात्रक वेबर होता है और इसका अन्य मात्रक मैक्सवेल भी है। एक वेबर बराबर टेन की पावर एट मैक्सवेल होता है। अब जो हम बात करते हैं चुंबक बनाने वाली विधियों के बारे में, तो सबसे पहले सिंगल टच मेथड है। इस विधि में एक छड़ चुंबक को यानी एक ध्रुव की ओर फौलाद की छड़ पर एक सिरे से 50 से 60 बार रगड़ा जाता है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। और रगड़ने से जिस सिरे से चुंबक के उत्तरी ध्रुव को रगड़ना प्रारंभ होता है वह सिरा उत्तरी ध्रुव बन जाता है। अगला है दोहरी स्पर्श विधि। तो दोहरी स्पर्श विधि भी आपको थोड़ी देर में स्क्रीन पे दिखेगी। इस विधि में हम क्या करेंगे, फौलाद की छड़ को दो छड़ चुंबकों के बीच आपको चित्र में दिखेगा, इस तरह रखेंगे कि अब लकड़ी के एक गुटके से पृथक्कृत दो अन्य छड़ चुंबकों को फौलाद की छड़ के मध्य बिंदु पर इस प्रकार से रगड़ें या उठाएँ कि 50 से 60 बार उसको रगड़ें और रगड़ने की क्रिया उसी बिंदु पर समाप्त होगी जहाँ से वह प्रारंभ हुई है। तो फौलाद की छड़ क्या बन जाएगी, चुंबकत्व का गुण उसमें बनना प्रारंभ हो जाएगा। फिर है डिवाइडेड डिवाइडेड टच मेथड यानी विभाजित स्पर्श विधि। इस विधि में भी रगड़ने वाले दो चुंबक के बीच कोई लकड़ी या गुटका आदि नहीं रखा जाएगा। दोनों छड़ चुंबकों को फौलाद की छड़ के मध्य बिंदु से उसके सिरे की ओर विपरीत दिशा में रगड़ा जाएगा और यह क्रिया भी 50 से 60 बार की जाएगी। तो यह हम क्या है, single touch method, double touch method and divided method. आजकल कौन सी विधि प्रयोग की जा रही है, तो वैद्युत विधि इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रयोग किया जा रहा है। इस विधि में चुंबक बनाए जाने वाले फौलाद की छड़ को एक कॉइल के बीच रखा जाता है और कॉइल में शक्तिशाली डीसी विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है और कुछ घंटों में फौलाद की छड़ चुंबक बन जाती है। तो आजकल सबसे ज्यादा यही विधियाँ प्रयोग की जा रही हैं, ये single touch method, double touch method और डिवाइडेड टच जो टच मेथड है, ये पुराने समय की विधियाँ हैं। तो फौलाद की छड़ के स्थान पर हम नर्म लोहे की छड़ भी प्रयोग कर सकते हैं और उसमें चुंबक का अस्तित्व तभी तक रहता है तब तक उस कॉइल में से विद्युत धारा प्रवाहित होती है और इस प्रकार का चुंबक विद्युत चुंबक कहलाता है। आपको अब स्क्रीन पे दिख रहा है डीसी सप्लाई देके वैद्युत चुंबक। फिर है इंडक्शन मेथड, प्रेरण विधि। इस विधि में चुंबक बनाए जाने वाली छड़ को कॉइल के बीच में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें एक अधिक लपेट वाली कॉइल के बीच एक नर्म लोहे की छड़ रखी जाती है जिसका एक सिरा कॉइल से कुछ बाहर निकाल लिया जाता है और इस विधि में फौलाद की छड़ प्रेरण द्वारा चुंबक बन जाती है और यह उपकरण पोल चेंजर कहलाता है और यह विधि प्रेरण विधि कहलाती है। अब चुं-, चुंबक के जो हमारे क्या होते हैं, आपको अनुप्रयोग देखो, विद्युत घंटी में चुंबकों का प्रयोग किया जाता है और कहाँ पर किया जाता है चुंबकों का प्रयोग, आपको स्क्रीन पर दिखेगा, बजर में किया जाता है। बजर हमारा क्या है, हम जो क्या करता है 230 वोल्ट की सप्लाई पे चलता है, 6 एम्पियर का हम बनता है। एक सरल विद्युत चुंबकीय युक्ति होती है हमारी बजर, और जो 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज एसी पे काम करती है।
फिर है हमारा चुंबकीय रिले भी होती है, चुंबकीय रिले के द्वारा भी प्रयोग किया जाता है, जो सिक्स वोल्ट बारह वोल्ट पे ऑपरेट होती है हमारी relay N O N C point as a चुंबकीय परिपथों को स्वचालित रूप से ऑन या ऑफ करने के लिए विद्युत चुंबकीय रिले का प्रयोग किया जाता है। हमारा है चुंबकीय क्लच, यह भी विद्युत चुंबकीय युक्ति है। इसका उपयोग कहाँ पे किया जाएगा? मशीनों अथवा मशीनों के प्रचालन में, और डीसी और एसी प्रकार के दोनों प्रकार के हमारी ऑपरेटेड क्या होते हैं, ये मैग्नेटिक क्लच होते हैं। आपको स्क्रीन पे अब रिले दिख रही है, तो धीरे धीरे चित्र आते रहेंगे, आप देखते रहेंगे, उन पे लिखा हुआ है नाम। फिर है जो आपके सामने डीसी से भी चलने वाला क्लच भी है और एसी से चलने वाला भी मैग्नेटिक क्लच है, उसका भी चित्र आएगा। तो ये हमारी क्या है, जो MAGNET है, चुंबक बनाने वाली विधियाँ हैं, उनके बारे में समझा हमने, चुंबकों के अनुप्रयोगों के बारे में पढ़ा। अब बात करते हैं लेंज लॉ के बारे में। लेंज का नियम क्या है? वैज्ञानिक लेंज के अनुसार किसी चालक में प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या करता है, उसी विद्युत धारा का सदैव विरोध करता है जिसके कारण वह क्या हुआ है, उत्पन्न हुआ है। तो यह हमारा लेंज लॉ कहलाता है। और इसके लिए हम एक क्या करेंगे, कॉइल को गैल्वेनोमीटर से जोड़ देंगे और छड़ चुंबक का कोई एक ध्रुव कॉइल के सिरे के समीप लेके जाएंगे, तो गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, डिफ्लेक्शन दिखाएगा, यानी विक्षेप दिखाएगा। तो इससे तात्पर्य यह है कि प्रेरित विद्युत धारा की दिशा हमारी क्या है, उल्टी है, अर्थात लेंज का नियम सत्य है। तो हम प्रैक्टिकली इसको क्या कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं। अब प्रेरित विद्युत वाहक बल यानी इंड्यूस ईएमएफ के बारे में जानेंगे। तो इंड्यूस ईएमएफ किसी चालक में विद्युत चुंबकीय प्रेरण के फलस्वरूप पैदा होने वाला विद्युत वाहक बल क्या कहलाता है, चालक में बहने वाली विद्युत धारा में प्रेरित विद्युत धारा यानी इंड्यूस करंट कहलाती है। तो इसका फॉर्मूला क्या है, जो हमारा प्रेरित विद्युत वाहक बल है, E बराबर B L B sine theta. E क्या है, प्रेरित विद्युत वाहक बल वोल्ट में, बी क्या है, चुंबकीय फ्लक्स। तो B L B sine theta, E प्रेरित विद्युत वाहक बल वोल्ट में, बी है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व वेबर प्रति मीटर स्क्वायर में, एल है चालक की लंबाई मीटर में, वी है चालक की गति मीटर प्रति सेकंड में, साइन थीटा है चालक की गति दिशा और चुंबकीय फ्लक्स की दिशा के बीच के कोण की ज्या। तो ये हमारा क्या है, प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात करने का फॉर्मूला। ठीक, तो ये हमारा फॉर्मूला है। इससे पहले मैंने चुंबकीय पदार्थों का वर्गीकरण आपको पहले ही बता दिया है, तो आप उसको देख सकते हैं। और ये हमारा क्या है, MAGNET है, चुंबक और हमारा विद्युत चुंबक। तो आज इसके बारे में हमने जाना। आशा करता हूं कि आप सभी को ये समझ में आया होगा। और विद्युत चुंबक का आजकल इलेक्ट्रिसिटी में बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है। धन्यवाद।